नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है मकर राश्य वालों दोस्वों अब आपकी अमरित पीने के दिन आ गई ज्या दोस्वों बगवान भुरिणात के श्रबाश्य अब आपका श्रमे शुब होने वाले हैं अब आपको खुशों की प्राप्ति होंग जो कि आपके लिए बहुत लाब कारी होंगे और आप यह शुमे कई परकार के शुब समाचारों को शुनने वाले हैं कई चेत्रों में आपको लाब देखर को मिलेंगे क्यों दोस्ओं यह शुमे बगवान भर्यनात का फहरा आपकी जोनकाल पर रहने वाले हैं और अब आपका जीवन शुक्माय बनने वाले हैं जैंदोसों लेकिन दोसों आपको बता दे कि कई बार व्यक्ति अच्छे कारी को भी बुरी तरीकेशे करते हैं तो उन्हें शुपलता की प्रापती नहीं होते हैं तो आपको कही ने कहीं शाव्धान भी दहने के अवश्पता है तो अच्छे कारी में थोड़ा शावी खराब चीछ चला जाए तो दोस्तों वह कारी ही पूरा खराब हो जाते हैं और शुम्हें आपके लिए शुब होंगे बसरते अब आपकी जलत होती है कि इस शमयों को जानेगे की निश्मी अंतराल में जो गरों की तिति होगी इनके शाथ साथ आपको कौन से छोटे चत्रों को लेकर शाओधन वी रहने होगे कौन शी कारे आपके लिए बागे चले होगी और कौन शी बढ़ी है उपलब्दी यह में आपको गरों की तितित देने वाली है आ अच्चे मंसे जाई भॉलीनात लिकेगा उरुजविकार भगवान भॉलीनात का शदे बस्रुबात प्राप्त करेगा तो दोस्तों जरू लिकेगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्काइब कर लें शाथ भी बैल आइकन को प्रेज करक दोस्तों यश में गरह स्तितिया अनुकुल है आप उने कारियों को भेतरिन तरीके से प्रारूप देने में सक्चम रहेंगे किसी नईदी की व्यक्ति से मुलाकात होगी और महत्पन मुद्दे पर भी यश में वीचार बिमर्श होने वाले हैं दोस्तों धार्मिक शंस्ता म में अभी श्वाश मंदी कारियों में उचित आपका श्मय वहतित होगा इसको प्रांति दोस्तों यह में अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो यह श्मय किसी भी सरकारी कारी को लप्रवाई की वज़ाशी अधुरार ना छोड़े क्योंकि दोस्तों किसे तरह की जो है पैनल्टी लग सकती है पैत्रिक शमंदी मामले अभी और अधिक उलजने की अशंका लग रही है इसको पांद दोस्तों यह में बताते हैं कि आपके लिए शमय होंगे दोस्तों घर या फिर कोई बड़ी वस्तु खरेदने के रिए यह जो शमय आपके लिए खर्चा ह हो शकता है यदि आप पर खर्चों का भार बड़ रहा है तो दोस्तों घर के खिशी व्यक्ति द्वारा आपको मदद भी यह में मिलेगा दोस्तों अपनी भावनों को योग तरिकेशी परकट करने की वज़ए श्मय आपको पीरिव्यक्ति के साथ आपके शमन भी बहुत होगे दोस्तों रिख्यों में भाग और प्रस्तियां आपके लिए भैत्रिन शमय का निर्यमान भी घर रहे हैं दोस्तों अनामशक खर्चे भी आपके शामने यस में आ सकते हैं अगर विदेश मंदी कोई योजना बन रही है तो दोस्तों इन्हें अभी अस्तगीती रखना आपके लिए उचित होंगे शुपरा दोस्तों आपके लिए शमय होंगे आपको बदा दें कि आपके कठी शमय में आपके मित और परिवार दोनों से शाहता मिलने वाली है दोस्तों आपके लिए मानशक स्वास्त को ठीक करना अधिक आवश्य होंगे जिन बातों में आपको यस नहीं मिल पा रहा है दोस्तों उन बातों के बारे में किसी के साथ जो है अधिक चर्चा ना करें क्योंकि दोस्तों लोगों के साथ चर्चा करके केवल आपके नकार्दमक्ता ही बढ़ेगी और आपको लोग सिर्फ शिड़ाएंगे लोग आपकी यश में शाथ नहीं देंगे तो दोस्तों यश में उनसे इन बातों का शेयर करने से बचें इस उपान दोस्तों आपके लिए चुसमें होंगे आपको बता दें कि दिन कुछ मिला जुला परवाव भी आपके लिए लाह रहा है किसी संपर के दोवरा महत्मुर्ण समाचार भी आपको प्रापत हो सकता है जो कि आपके भुष के लिए बहुत ती लाबदायक शाबिद होंगी दोस्तों यश में आपकी आर्थिक दिती भी कापे हद तक बहतर रहने वाली है शादी दोस्तों दोपर बात जो प्रस्तितियां होंगी आपके लिए कुछ प्रतिकुल वातारन भी बना सकती है जिन कारण शे कोई मुशिबत जो है आपके शामने खड़ी उर सकती है और दोस्तों आपको दादें कि काम के दवाब के चलते आप खुद को फंशा हुआ भी यश में महसुस करेंगे विद्यार्थी वर्ग को अपने प्रतियोगता परिशाओ के त्यारी के लिए जो अधिक यश में महनत करने की भी जरुत होंगी तो दोस्तों आप जरूर यश में अपने ध्यान को पड़ाए के प्रति फोकस करें या आपके भईश के लिए बैतर होंगे और भईश में आपके उजवाला सपनों को आप शकार कर सकती है इसको परांद दोस्तों यश में आपके लिए शुमें होंगे आपको बता दें कि दिन की सुरुवात आपके लिए थोड़ा सा चिंता और तनाव का परभाव बनाएगा क्योंकि दोस्तों आपको लग रहा है कि हम भईश में कौन से कारी को करेंगे लेकि दोस्तों आपको यश में चिंतन करने की आपशकता नहीं है और अपने कारियों के प्रतिक अपने ध्यान को केंदर्द रखें आपको भईश में अच्छा शुबलता भी यश में प्राप्त होने वाले है इसको प्रादी दोस्तों ये श में आपके लिए श में होंगे आपको बता दें कि अचाना की किसी महत्पून वेक्ति से मुलाकात भी आपकी होगी तथा उनके मारदशन से कई मुश्कुलों का भी निवारन होगा दोस्तों रूची पुर्ण तो था ग्यान वर्तक शाहित को पढ़ने में भी शमय आपका वहतित होगा पुराने मित्रों के शाथ भी मेल जोन खुश्णमा यादों को ताजा करने वाले हैं इसको पुरान दोस्तों याश्णमे किसी निकट शमंदी के शाथ जो उसका स्वास दे उनके स्वास को लेकर उदास आपका मन थोड़ा सा रह शकता है दिखावे के जकर में करज लेने से बचें क्योंकि अगर आप उनको दिखावे के चिकर में कोई रुपीया पिशाथ देते हैं तो दोस्तों आपको अपनी बजट का भी शम ध्यान रखना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर आपके उपर कर्ज का पोच बढ़ेगा तो भवश को लेकर आपकी जोश्तितियां है गडबर होंगी और आपके आर्थिक देश्तिती और भी तंगी कोर जाएंगी तो दोस्तों इनसे बचें और दिखावी की प्रविर्टिश यहां में दूर रहें जोड़ी बातों को देखने का नया नजरिया भी आपको प्राप्त होगा अध्यात्म में आप जोए आपकी खास सुर्यस में रूची रहने वाली है तो अध्यात्मिक छेत्रों में भी आगे बढ़ने के लिए जो समय होंगे आपके जो प्रत्न होंगे यह में सबलता देंगे दोस्तों आपको बता दें कि यह में नोकरी पेशा टार्गेट पूरा ना होने के वज़र से बहुत सोब पर अधिकारियों की वजवे डाट फरकाट सुनने भी पड़ सकती है इसको प्रांत दोस्तों यह में आपके केरेर के लिए समय होंगे आपके वायोशाय के समय होंगे आपको बता दें कि कारेशित में कुछ खास लोगों के शाथ फायदमन मेंटिंग भी हो शकती है जिससे आपको बड़े ओडर भी यह में प्राप्त होंगे तो दोस्तों काम को शमय पर पूरा करना आपकी काबलियत पर निर्वर करता है इस दोस्तों यह में काम पर अपना ध्यान को केंदर रखें शरकारी शवारत व्यक्तियों पर भी कोई महत्कुन जिम्यधारी यह में आश्मिया सकती है लेकिंट दोस्तों इन जिम्यधारीं को आप यह में निवाव पाएंगे और अच्छी सभलता को भी यह में आप अर्शित कर पाएंगे इसको दोस्तों अपने किशिवी कारे में जो है घर के अनुभवी वार फिर वरिश्वेक्तियों की शला अवर्शने उनकी शला आपके लिए इसमय फायदमन साबित होने वाली है इसको प्रांद दोस्तों इसमय आपके केरेर के लिए जिसमय होंगे आपको बता दें कि वह व्यवश के लिए और आपके केरेर के लिए बहुत ही महत जो होंगे प्रांद तो उनेसम में ओर कि लाईफ लाएक से बात करें तो दोस्तों जीव ही शात्ती का श्ययोग आपके लिए बहुत ही सुकुन तायक रहेगा तथा आपक्छी समंदों में भी यस में मदूरता रहेंगी दोस्तों यश में आपको बता दें कि वेर्थ के प्रेम शमंदों से दुरी बना कर रखें ये आपके लिए और आपके लव लाइप के लिए बहतर होंगे इसके प्रांद दोस्तों यश में आपके लव लाइप के लिए आपके लव लाइप के लिए आपक की नराजगी भी आपको शहन करनी पड़ सकती है शमनों को ठीक करने के लिए उन्हें कुछ उपार दें तथा मनरणजन शमन्दी प्रोग्रेम भी आप अवश्म बनाए इसको ब्रांद दोस्तों यह आपके लवलाइप के लिए समयोंगे आपके पारिवरिक जोवन के दोस्तों आपको बता दें कि यह मैं बच्चों के समसिया को लिए कर चीनता रही सकती है वह नहीं करें यह आपकी बासुमे बहेता होने वाले जोबी करवाय करो में भी अपने लेखर आपके साहघे सिम्हें आपको बतात्त को पताता हैं कि शाम तक शुवास्त का थेन टम होगा प्रंतुर essayer को वह इस्थित रखना आपके लिए आवश्व होंगे तो दोस्तों जिरूर्डर ध्यान दे इसको प्रांदों सोजिश उस्तों में आपको प्रदा दें कि कि अपना immune system को strong रखने के लिए दिंच्रिया को वैस्तित रखना आपके लिए बहतर होंगे